हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी जो है बिहार सरकार के तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई हुई है। बिहार के ग्यारह ऐसे ज़िले हैं जिसको जो है सूखाग्रस्त में घोषित किया गया है और ये जो है तेरह तारीख के कैबिनेट का मीटिंग हुआ है, जिसमें माननीय श्री बिहार के मुख्यमंत्री है नीतीश कुमार जी, उनके द्वारा जो है निर्णय लिया गया है। अब आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर सूखाग्रस्त आपका भी जिला घोषित हुआ है तो आपको जो है क्या-क्या लाभ मिलेंगे और पहली बार जो है आपको प्रति परिवार जो है पैंतीस सौ रुपये दिए जाने की भी बात कही जा रही है, तो उसके लिए आपको कैसे आवेदन करना है, किस तरह से आपको पैसे मिलेंगे अगर आप भी सूखाग्रस्त ज़िले से आते हैं। और आपको हम बता दें कि देखिए ग्यारह ज़िले घोषित किए गए हैं तो ग्यारह ज़िले के सभी जो गांव के लोग हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ गांव भी पर्टिकुलर रखे गए हैं। उस गांव से आप आते हैं तभी जो है आप यहाँ पे आपको ये लाभ मिलेगा या फिर जो भी बेनिफिट सूखाग्रस्त ज़िले को मिलता है वो आपको दिया जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर सूखाग्रस्त जो जिला होता है ना वो कैसे घोषित होता है। तो देखिए क्या होता है कि आपके जो भी किसान कोऑर्डिनेटर होते हैं, किसान पदाधिकारी होते हैं, जैसे कि ब्लॉक के हो गए या फिर जिला लेवल के हो गए, उनके द्वारा जो है आकलन किया जाता है और देखा जाता है कि आखिर आपके जो ज़िले हैं ना या फिर आपके पंचायत है, गांव है, उसमें जो है कितना बारिश हुआ है। तो इसमें एक मतलब आंकड़ा रखा जाता है कि जिस जिला में या फिर जिस गांव पंचायत में तीस परसेंट से कम बारिश और सत्तर परसेंट से कम रोपनी हुई है ना, उसको यहाँ पे सूखाग्रस्त में घोषित कर दिया जाता है। तो ऐसे में जो है बिहार सरकार को जो रिपोर्ट मिली हुई है उसके बेसिस पे ग्यारह ऐसे ज़िले हैं जिसको जो है सूखाग्रस्त में घोषित किए गए हैं। अब इसमें आपको हम बता दें कि ग्यारह ज़िले में सभी लोग एप्लीकेबल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि इसमें ग्यारह ज़िले के अंतर्गत जो है छियानवे प्रखंड है और इसमें नौ सौ सैंतीस यहाँ पे पंचायत है, जिसके अंतर्गत ऐसा नहीं है कि आपका पंचायत घोषित हो गया है तो आपको लाभ मिलेगा, आपका गांव भी घोषित होना चाहिए। और इसके अंतर्गत देख सकते हैं कि अठहत्तर से इकतालीस ऐसे गांव हैं जिसको जो इसमें घोषित किया गया है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर कौन-कौन से ज़िले इसमें शामिल हैं। तो ज़िले का लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि ये पेपर के माध्यम से बताया गया है और ग्यारह ऐसे ज़िले हैं जिसको इसमें घोषित किया गया है। अब इसके अलग मतलब इसके प्रखंड के सॉरी इसके प्रखंड और पंचायत और गांव के अलग-अलग जो है लिस्ट यहाँ पे जारी होगा, तो उसके रिगार्डिंग आपको जानकारी दिया जाएगा या फिर आपको पता चल ही जाएगा कि आपका जो गांव है वो जो है सूखाग्रस्त में घोषित हुआ है कि नहीं हुआ है। अब इसमें पहली बार कहा गया है, क्योंकि इससे पहले जो है कभी भी विशेष सहायता राशि के रूप में जो है डायरेक्ट किसानों को पैसे नहीं दिए गए थे, लेकिन देख सकते हैं कि यहाँ पे कहा गया है कि प्रति जो परिवार है ना उनको पैंतीस सौ रुपये दिए जाएंगे। अब आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो सूखाग्रस्त ज़िले से आते हैं, तो आपके मन में सवाल होगा कि आखिर पैंतीस सौ रुपये हमें कैसे मिलेंगे। तो आपको हम बता देंगे, देखिए इसके लिए किसी प्रकार का कोई आपको फॉर्म फिल नहीं करना है, ना ही आपको कहीं जाने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर आपका भी गांव यहाँ पे सूखाग्रस्त में घोषित हुआ होगा तो आपके गांव में आपदा विभाग के द्वारा कुछ कर्मी भेजे जाएंगे या फिर आपका लोकल जनप्रतिनिधि हो सकते हैं या फिर ब्लॉक के कोई भी स्टाफ हो सकता है जो आपके गांव में आकर जो है डेटा कलेक्ट करेगा। आप सभी जानते हैं कि जब भी बाढ़ आता है ना तो उस समय भी सहायता राशि दी जाती है, बाढ़ सहायता राशि छः हज़ार रुपये, तो उसके लिए भी डेटा कलेक्ट किया जाता है कर्मचारी के माध्यम से, उसके बाद ही पैसे दिए जाते हैं। तो उस तरह से आपका जो है डेटा यहाँ पे किया जाएगा, यानी कि सर्वे होगा, डेटा कलेक्ट किया जाएगा, जैसे कि आपका आधार कार्ड हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, अकाउंट नंबर हो गया, और उसका जो है लिस्ट बनाकर आपदा विभाग का जो पोर्टल है वहाँ पे लॉगिन आईडी से अपडेट किया जाएगा। उसके बाद आपदा विभाग के माध्यम से जो है पैसे आपको दिए जाएंगे प्रति परिवार पैंतीस सौ रुपये। ऐसा नहीं है कि प्रति सदस्य, घर में सभी सदस्यों को नहीं मिलेगा, परिवार के जो मुखिया होते हैं उनको पैंतीस सौ रुपये यहाँ पे दिए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे कहा गया है। आपके हम जानकारी के लिए बता दें कि जो भी जिला सूखाग्रस्त में घोषित होता है या फिर मान लीजिए दहाड़ में घोषित होता है तो उसके लिए जो है आई थिंक कृषि इनपुट का जो है फॉर्म फिल होता है और उसके माध्यम से पैसे दिए जाते हैं। बट अभी आप देखेंगे कि 2022 में जो भी ज़िले हैं, ग्यारह ज़िले हैं जिसको सूखाग्रस्त में घोषित किया गया है, तो ऐसा कुछ नहीं कहा गया है कि इन किसानों को जो है कृषि इनपुट के माध्यम से भी पैसे दिए जाएंगे, क्योंकि अब साफ साफ देखेंगे तो कहीं भी इसको मेंशन नहीं किया गया है। तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है कृषि इनपुट का पैसा आपको ना मिले या फिर और भी कोई विशेष सहायता आपको ना मिले, लेकिन फिलहाल आपको पैंतीस रुपये प्रति जो परिवार है वो दिया जाएगा, ये कंफर्म है क्योंकि यहाँ पे कंफर्म करके बताया गया है। अब आप भी इन जिलों से आते हैं तो फिलहाल आपको यही बेनिफिट मिलने वाला है, पैंतीस सौ रुपया प्रति परिवार के हिसाब से। मैंने आपको बताया कि इस तरह से आपका जो है डेटा कलेक्ट होगा, उसके बाद आपको अकाउंट में पैसे दिए जाएंगे। अब इसके अतिरिक्त आपको क्या लाभ मिलेगा अभी कोई भी सूचना नहीं है, वेट करिए, अगर किसी प्रकार का कोई सूचना निकल के आता है तो आपको हम जानकारी देंगे। फिलहाल मैंने आपको जानकारी दे दिया है कौन कौन से ज़िले हैं, आप यहाँ पे लिस्ट देख लेंगे या फिर मैंने इसके रिगार्डिंग आर्टिकल भी लिख रखा है उसको भी आप पढ़ेंगे, आपको समझ में आएगा। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो बस मैंने आपको अच्छी तरह समझाने की कोशिश किया हुआ है, जिसके माध्यम से कहीं ना कहीं आपको समझ में आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।